जय सिया राम, राधे राधे। क्या है जी आज का विचार? bharatvichar में सबसे पहले आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन the sumit peer show में। और हमेशा की तरह मेरा निवेदन आपसे यही है, ऑडियो विजुअल दिखा रहा हूं, आप लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब, और आपका बहुत समर्थन मिल रहा है, इसके लिए बहुत बहुत साधुवाद। आज के विषय में आ रहे हैं बड़ा EXCLUSIVE, आज हम आपके पास विषय लेके आए हैं, डेरागाज़ीखान में क्या हो रहा है, WhatsApp ban क्या है, क्यों है, ये सब प्रकरण हो रहा pakistan में, क्यों हो रहा है, इसके पीछे की कहानी क्या है। देखिए, पहले आपको ले चलते हैं हम सीधा यहाँ से डेरागाज़ीखान। डेरागाज़ीखान आप जानते हैं ये pakistan में सबसे बड़ा एनरिचमेंट फैसिलिटी हुआ करती थी। कुछ महीने पहले हमने सबने देखा, इस पे पी gurus पे या जयपुर डायलॉग पे भी काफी बात हुई थी कि कुछ शरारती तत्वों ने इस फैसिलिटी को ध्वस्त कर दिया। ये फैसिलिटी ध्वस्त कब होती है? ये फैसिलिटी तब ध्वस्त होती है जब खबर आती है कि आसिम मुनीर चला है न्यूक्लियर बॉम्ब बेचने, $3 बिलियन की डील कराया है, एक कतर के साथ और एक ईरान के साथ। जब ये खबर बाहर जाती है तो कुछ शरारती तत्व, और ये तत्व आज कल से बड़े न्यूज में है, दो दो को टपका चुके हैं ऊपर, दो दो हाई प्रोफाइल किलिंगें कर चुके हैं। इन शरारती तत्वों ने क्या किया, इन्होंने साहब इस फैसिलिटी को ही जाके ध्वस्त कर दिया जी। तो ये फैसिलिटी ध्वस्त हो गई, और जब ये फैसिलिटी ध्वस्त हुई तो इसके लिए एक मैलवेयर का यूज किया गया जो सिस्टम को ओवरलोड करता, सिस्टम को ओवरलोड करता और सिस्टम क्रैश। आप जानते हैं कि डेरागाज़ीखान पे ब्लैकआउट था, मीडिया को नहीं जाने दिया गया, रेडिएशन लीक्स थे, अब भी ब्लैक होल बना था और ये प्रकरण चल रहा था। अब pakistan वो क्या बताऊं मैं आपको, pakistan वो कबाड़ी है जिसका कबाड़ लुट गया है, राइट। पर इस कबाड़ी के पास अब भी एक ऐसी चीज है जिसकी दुनिया को बहुत सख्त जरूरत है, बहुत सख्त जरूरत है उस चीज की दुनिया में। और वहां ये चीज फ्री फॉर सेल हो चुकी है, मतलब पैसे दो मार लो, पैसे दो मार लो। इंटरनेशनल टेरर की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी और की बात नहीं कर रहा हूँ। ये चीज है, आप जरा आप यहाँ देखिए इस नक्शे में, ये चीज है साहब यूरेनियम। ये जो आपको लाल निशान दिख रहा है इन सब जगहों पे, मतलब ये आपको ब्लर दिखेगा, जगहों इंपॉर्टेंट नहीं, आप देखेंगे काफी सारे pakistan के क्षेत्र में यूरेनियम के डिपॉजिट्स है और यूरेनियम की माइनिंग भी होती है। इसमें है साहब दुनिया की नजर। और अगर आपको मैं एक वास्तविकता बताऊं जो आप जान के हैरान होंगे, ये रशियन यूक्रेनी कॉन्फ्लिक्ट की बातें करते हैं, एक दूसरे को मरने मारने पर तुले हैं, पर आप जानते हैं एक बात, अब भी जो अमेरिका के पावर प्लांट्स में या अन्य पर्पजों के लिए जो भी यूरेनियम आता है, कहाँ से आता है? ये सारा रशिया से आता है। दुनिया की काफी कंट्रियों की जो यूरेनियम की डिमांड है वो रशिया पूरा करता। अब भी लड़ाई चल रही पर यूरेनियम का इंपोर्ट, एनरिच्ड यूरेनियम भी आ रहा है रशिया से, रशिया से यूरेनियम बाजारता आ रहा है। और ये कहीं ना कहीं अमेरिका को और वेस्ट को लगता है इस डिपेंडेंस को हटाना है, इसको रशियनों से निकालना है। उसी प्रकरण में ये चीज लोगों के सामने आ गई, कहता है यार ये तो एक अच्छा चीज है, यहाँ माल बढ़िया मिलेगा, सस्ता मिलेगा और अपनी शर्तों पे मिलेगा। तो अगर आप देखें तो इसमें खिलाड़ी कौन कौन है। इसमें अमेरिका के बाद अगर मैं थोड़ी देर के लिए यूरोप में आऊं, यूरोप में भी साहब यही प्रकरण है। यूरोप में अगर आप देखिए फ्रांस का करीब 22 से 22% या उससे भी ज्यादा पावर न्यूक्लियर पावर है, उन्हें भी यूरेनियम चाहिए। अब जर्मनी में देखूं जो बड़ी इकोनॉमी मानी जाती है, जर्मनी का 40 से 60% जो स्पेयर रॉ मटेरियल आता है वो china से आता है। और जो पावर डिपेंडेंस है एंड टू बी वाइबल 40 से ज्यादा परसेंट रशियन गैस पे। अब अमेरिकन गैस दे रहे पर 3 गुना पे दे रहे हैं, अपनी शर्तों पे दे रहे हैं। और जो जर्मनी का एक बहुत बड़ा मार्केट है, उनके फ्लैगशिप प्रोडक्ट गाड़ियों को, वो पता वो क्या है? वो है again China. China was the only country, पीछे 2-4 साल पहले देखें जब यूरोपियन यूनियन होता था, China was the only country जिसके साथ जर्मनी का तो ट्रेड सरप्लस होता था, यूरोपियन यूनियन का ट्रेड डेफिसिट होता था। तो जर्मनी और china की बड़ी घनिष्ठ मित्रता है। अब जर्मनी में स्लो डाउन हो गया। अब आप देखते हैं सरकार थोड़ी वैसी आ गई है, फिर इस्लामिस्टों ने इनकी नाक में दम कर दिया है, फिर china से रॉ मटेरियल आना बंद हो गया, china की इकोनॉमी स्लो हो गई तो china में माल बिकना बंद हो गया। यहाँ भारत में कह रहे हैं मेक इन इंडिया, और वहां गैस के दाम यानी कि बिजली के दाम आसमान छू रहे। तो ये जर्मनी भी बहुत फंसा पड़ा। पर जर्मनी के पास कुछ ऐसी चीजें जो बहुत काम की है साहब। हाँ, और मैं आपको बताऊं, Germany is not a nuclear power. Germany के पास वर्ल्ड वॉर 2 के कुछ अमेरिकन बॉम्ब रखे और एक पुरानी सी फ्लीट रखी उसको डिलीवर करने के लिए। जर्मनी के पास अपना न्यूक्लियर वेपन नहीं है। पर आने वाले समय में क्या होगा किसी को नहीं पता। अब जर्मनी ने क्या किया, जर्मनी में 2-4 चीजें हैं। जब इस फैसिलिटी को ध्वस्त किया गया था यहाँ पे डेरागाज़ीखान, तो अपने पिक्चर देखे होंगे, वीडियो देखे होंगे। अब सडनली लोगों के ख्याल आया यार अगर इस फैसिलिटी को एनरिच किया जाए, जो pakistan में यूरेनियम हर जगह है, बलोचिस्तान में भी है, इवन डेरागाज़ीखान में भी है, अगर इस यूरेनियम पे कब्जा किया जाए, क्योंकि pakistan में इस एसेट पे कब्जा करना सबसे आसान है, फौज को पैसे दो माल उठाओ, तो इसमें कौन कौन संलग्न हो गया? सबसे पहले एक्टिव हुआ जर्मनी। अब जर्मनी क्यों? देखिए जर्मनी के पास is something called PLC, Right, programmable logical controllers. What is that? ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है जहां आप एनरिचमेंट करते हो, सेंट्रीफ्यूग्स होते हैं जहां आप एनरिचमेंट करते हो, पीएलसी बहुत काम की चीज होती है। इसके बिना इसका कमांड कंट्रोल और इसमें सेफ्टी नहीं रहती। अगर PLCs are like the safety equipment where you can control these, मैं टेक्निकलिटीज में जाऊंगा, कंट्रोल लॉजिक के लिए ये पीएलसी जरूरी है। अब पीएलसी 3 ग्रेड की होती है, एक कमर्शियल ग्रेड होती है, कहीं भी मिल जाएगी आपको, मिलिट्री ग्रेड बहुत कम, एक होती है सेंट्रीफ्यूज के लिए, न्यूक्लियर रिएक्टर्स के लिए, वो बहुत कम लोग बनाते हैं, जर्मनों की इसमें महारत है। पीएलसी साहब आ रही है जर्मनी से, कहाँ? डेरागाज़ीखान। दूसरी चीज ये होती है sheet metal. Sheet metals insulation के लिए, रेडिएशन लीक्स को चेक करने के लिए, मैं सरल भाषा में समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। वो शीट मेटल्स भी जर्मनी का अच्छा खासा हाथ है, वो भी आ रही है। तीसरी चाहिए होती है स्पेशल अलॉयज। मेटलर्जी में जर्मनी काफी अंडर है, वो स्पेशल मेटल अलॉय चाहिए होती है जो सेंट्रीफ्यूज डैमेज हुए हैं या व्हाटएवर हो गया, उनको रिपेयर करने के लिए और उनको संचारित करने के लिए जो स्पेशल मेटल्स, मेटलर्जी और कुछ खास किस्म की अलॉयज आ गई, वो भी जर्मनी से आ गई। अभी जो नहीं आया है वो है सेंट्रीफ्यूज की मोटर्स। इसमें भी जर्मनी और जर्मन की कंपनियों का अच्छा खासा हाथ है। आपने अपने यहाँ देखो कैसन क्रूप की लिफ्टें लगी हुई, आपको पता है कैसन क्रूप सबमरीन्स भी बनाता है और बहुत बड़ा नाम है इनका। तो मतलब जो कंपनी लिफ्ट बनाती है, जो आपके हमारे बिल्डिंग में लगी है, वही सबसे उम्दा सबमरीन्स भी बनाती है। तो जर्मनी में एक इंडस्ट्री का एक अच्छा मकाम है, पर ये स्लो डाउन हो रहा है। अब जर्मनी आप सोचेंगे क्यों कर रहा है, दुनिया को नहीं पता। जी बिल्कुल, अमेरिका को पता है और अमेरिका के आशीर्वाद से कर रहा है। कह रहा बेटा करो, कब्जा करो, यूरेनियम पे कब्जा करो। उससे दो एडवांटेज है, एक तो यूरेनियम pakistan के आपके काम आ जाएगा, रशिया पे डिपेंडेंस हटेगी, और दूसरी बात ये जो पाकिस्तानी इधर उधर हरकतें वरकतें करते हैं थोड़ा कंट्रोल में आ जाए। तो अब जर्मनी ये क्यों करेगा, एक तो अपनी इंडस्ट्री को चलाने के लिए और एक उसे रॉ मटेरियल चाहिए। और जर्मनी को भी दिख रहा उसके दो ट्रेडिशनल राइवल जो यूरोप में थे, एक यूके और एक फ्रांस, ये दोनों आजकल नीचे गए हैं। जर्मनी को लग रहा है कि ये टाइम है मेरे ऊपर आने का, मेरा एक पावर हाउस बनने का, पावर प्रोड्यूसर बनने का, और अगर मैंने इस माध्यम से अपनी टेक्नोलॉजी के माध्यम से pakistan का यूरेनियम कंट्रोल कर लिया, रिकोडेक में भी यूरेनियम है बाय the way, सऊदियों की भी नजर है इस पे, तो अगर हमने ये कंट्रोल कर लिया तो हम काफी कुछ अचीव कर लेंगे। This is my time to emerge. और उनको डर क्या लग रहा है, उनको डर लग रहा है यार भारत तो बहुत जल्दी से आगे आ रहा है, ऐसा ना हो कि भारत एक बार ये भी आगे चल जाए। और अभी आपने बजट में देखा होगा, हमने थोरियम बेस्ड रिएक्टर्स की बात की थी, जिसमें एक प्रोसेस का बाई प्रोडक्ट यूरेनियम निकलता है। तो और थोरियम के काफी भंडार है हमारे पास, थोरियम के भंडार हमारे पास आंध्रा, उड़ीसा, केरला, इन सब जगह इनकी रेत में बहुत थोरियम रिच भंडार है। और काफी कुछ अधिवेशन जो यहाँ हुए वो थोरियम के कारण हुए। और अगर होमी जहांगीर भाभा को मार डाला गया तो उसमें भी थोरियम एक बहुत बड़ा कारण था, उसमें फिर कभी जाएंगे। तो ये सब प्रकरण वहां हो रहा है।
अब Germany is getting ambitious, America का संरक्षण मिल रहा, फ्रांस नीचे है, यूके नीचे है। तो अब अगर आप में से कोई वेरीफाई करना चाहिए तो अगर आपके पास कोई साधन है या इंटरनेशनल मीडिया पता करे कि अभी पीछे कितने पाकिस्तानी जर्मनी जा रहे हैं और कितने जर्मन pakistan आ रहे हैं और जर्मनी से क्या क्या कंसाइनमेंट्स आ रही है pakistan, और इसमें ये कंसाइनमेंट्स तो नहीं आप पाएंगे, ये कंसाइनमेंट्स वहां पे है। और ऐसा नहीं हमें नहीं पता, हमें तो महाकाल की कृपा से सब पता रहता है, मतलब मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, हमें सब पता, हमने सब पे नजर रखी हुई है। और आपने आज ही पढ़ा होगा एक नई खबर pakistan में जी, pakistan में व्हाट्सएप शायद बैन हो जाए और pakistan बीप करके कोई नया शगुफा लाया गया। ये शगुफा इसलिए लाया गया पहले कि जी पहले हम pakistan में जो ऑफिशियल है वो अपनी कम्युनिकेशन इस पर करेंगे। अब खबर ये उड़ाई उन्होंने, नहीं नहीं ये हम पूरे हरे को एक्सटेंड करेंगे, क्योंकि आप जो मैं आपको बात कहने वाला हूँ मानेंगे नहीं, आपको लगता है व्हाट्सएप बहुत एनक्रिप्टेड है, बहुत सेफ है, ये इतना सेफ भी नहीं है, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ। अगर आप में से कुछ को लगता है, हाँ मतलब for a normal person and all it's quite good, encryption is good, but अगर आप कुछ ऐसा उल्टा सीधा काम करो और आपको लगता है व्हाट्सएप बहुत सेफ है, व्हाट्सएप बहुत सेफ नहीं है, या मैं आपको बता दूँ। वैसे व्हाट्सएप वालों और हमारी रस्साकशी चल रही है। अभी 2021 में कोर्ट में भी मुकदमा था तो हाई कोर्ट ने कहा यार बीच का रास्ता निकालो, क्योंकि ये व्हाट्सएप वाले अपने आप को शासन प्रशासन से ऊपर समझते हैं, भारत के संविधान से ऊपर समझते हैं, कहते हैं कि जी हम आपको कोई डिटेल नहीं देंगे, हमारा एनक्रिप्शन, हमारी क्रेडिबिलिटी कंप्रोमाइज होती है। जबकि 50 करोड़ से ज्यादा लोग व्हाट्सएप यूजर हैं भारत में, ये 80-83 करोड़ बनने वाला है 2 साल में, और व्हाट्सएप का अच्छा खासा रेवेन्यू यहाँ से आता है। इंस्टा के सबसे ज्यादा यूजर यहाँ है, दोनों मेटा के प्रोडक्ट्स हैं, तब भी इतनी अकड़ है। ये सोचते हैं कि ये हमारे शासन प्रशासन से ऊपर है। हमने इनको क्या कहा था, कहा जहां से फेक न्यूज ओरिजिनेट होती है हमें वो नंबर बता दो बस, ये वो भी बताने को तैयार नहीं है। यहाँ pakistan में व्हाट्सएप की एंट्री को लेके एग्जिट करना और ये pakistan बीप या पीप करके जो भी है, ये pakistan बीप करके है, इसका एंट्री मारना और इसके सर्वर pakistan में होना, जो ये माना जा रहा है कि इसकी टेक्नोलॉजी china ने ली है और अब पाकिस्तानी गवर्नमेंट कहीं ना कहीं china के इन्फ्लुएंस में pakistan और जर्मनी आके और अमेरिका के आशीर्वाद से इस डेरागाज़ीखान को एक्टिवेट करना चाहते हैं और इसका अपना ऑल्टरनेट बनाना चाहते हैं। तो अगर डेरागाज़ीखान एक्टिवेट हो गया तो कहीं ना कहीं मुनीर के एम्बिशन फिर एक्टिवेट हो जाएंगे, कहीं ना कहीं ये फिर किसी को बम या एनरिच यूरेनियम बेचने की कोशिश करेंगे। पिछली बार तो इसराइलियों ने कर दिया जो करना था, अब की बार कौन करेगा, क्योंकि geo-poitics बहुत जल्दी बदल रही है। और जो व्हाट्सएप बैन है, अगर आप इसको देखेंगे तो इसके अगर मैं तार जोड़ता हूँ तो इसके तार यहीं से जुड़ते हैं। वो चाहते हैं कि कोई भी इंफॉर्मेशन pakistan से बाहर ना जाए और जो भी डीलिंग वीलिंग हो वो बड़े सिक्रेटिवली हो। और भी कई सारे कारण हो सकते हैं कि अगर china का सॉफ्टवेयर आएगा तो china बड़े आराम से पाकिस्तानी जनरलों वनरलों और इनकी माशुकों और इनके अकाउंटों पर भी नजर रख पाएगा, जो उनके लॉन्ग रन में काम आएंगे।
बट मुद्दा ये है कि डेरा गाजी खान को एक्टिवेट किया जा रहा है। अब डेरा गाजी खान एक्टिवेट होगा तो israel को इससे बहुत तकलीफ होगी। क्या israel अब इसको फिर नेस्त नाबूद करेगा? क्योंकि ईरान यहाँ से कह रहा कि अगर तुमने इस्माइल हनिया को मारा, अब हमारा दायित्व बनता हम तुम पे बदला ले। मतलब अब ये खुल के सामने आ गए हैं। यहाँ से अर्दोगन के तेवर चढ़े हुए हैं, इजिप्ट के तेवर चढ़े हुए हैं, अभी और लोगों के तेवर चढ़ेंगे, क्योंकि दो हाई प्रोफाइल हिट्स 24 घंटे में करना। और अभी खबर आई है कि ईरान का इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड जो है उसका एक और कमांडर निपटा दिया है israel ने। चलिए अच्छी बात है, लोग निपट रहे हैं, कोई बात नहीं। बट यहाँ पे जो pakistan में हो रहा है ये हमारे लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। भारत इससे अवेयर है, हमें पता है क्या हो रहा है और हम कोशिश करें जो भी अब हमें करना है, जैसे भी हमें करना है। देखिए, अगर हम कुछ करेंगे तो कुछ लोग नाराज जरूर होंगे दुनिया में, और अगर नाराज होंगे तो क्या कर सकते हैं? अगर israel कुछ भी कर सकता है अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा को लेके, मुझे लगता है भारत को भी पूरा अधिकार है अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा को लेके। अगर हमें कुछ सख्त कदम और कुछ सख्त डिसीजन लेने पड़े तो लेने चाहिए, और पूरे देश की जनता, सरकार और हमारे प्रधानमंत्री के साथ है। अगर आपने फिर कभी सुना डेरा गाजी खान में फिर कोई अप्रिय घटना घटी, हमने कुछ नहीं किया, सब महाकाल की इच्छा, हमने कुछ नहीं किया। बट फिलहाल ये चिंता का कारण जरूर बना है, क्योंकि इसके पीछे अमेरिका का हाथ है। और आप जानते हो कि china के इन्फ्लुएंस में पूरा फंस चुका जर्मनी, और इस जर्मनी की china से दोस्ती एक कारण है। तो china भी ये जो समीकरण है इसको एक्टिवेट करना चाहता है, राइट। और इसमें जो लूजर है वो है दो, रशिया, israel और भारत। क्या रशिया, israel और भारत मिलके कुछ ऐसा चमत्कार करेंगे जिस पे हमें एक EXCLUSIVE प्रोग्राम करना पड़े और आपको हमको देखने में मजा आएगा? हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसीलिए पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। आजकल लोगों को लगता है एक्शन नहीं हो रहा, क्या पता बहुत बड़ा एक्शन देखे, क्या पता बहुत ज्यादा बड़ा एक्शन देखे। देखिए, उम्मीद पे दुनिया कायम है और उम्मीद रखिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। यही था आज का विचार bharat vichar में। मैं आपसे आज्ञा लेना चाहूंगा। और हाँ, ये मेरी एडवाइजरी के बारे में जो जानना चाहते हैं, sumitpeerofficial@gmail.com email ID है, sumitpeer.com पे आइए। हम हर तरह की एडवाइजरी प्रोवाइड करते हैं, 1-to-1 personalise, दुनिया में आप कहीं भी हो, it's online, वहाँ फर्क नहीं पड़ना चाहिए। और मेरा निवेदन तो आप जानते ही क्या है, ये मेरा निवेदन है जी। और इसी के साथ अब मैं आपसे आज्ञा लूंगा, और आज्ञा लेने से पहले जो मेरा कहना होता है वो आप जानते ही, वो है भारत माता की जय, वंदे मातरम और हर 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 महादेव। और ये हमारा